नमस्कार साथियों, आज है 11 ऑफ जून और इस session में इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करते हैं। तो अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं तो ये session आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है, क्योंकि इस session में इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करते हैं जो एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलिए session स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। आइए देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट Current Affairs. तो फर्स्ट क्वेश्चन है, which social media platform launched SMB Saathi Utsav to support small business? यानी जितने भी लघु उद्योग हैं उनको सपोर्ट करने के लिए कौन सा जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वो S B, S M B Saathi Utsav platform launch कर रही है। तो अगर इसके करेक्ट आंसर का बात करें तो देखिए ऑप्शन आपके सामने है। अगर जिस भी क्वेश्चन का आंसर आपको ऑलरेडी पता है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे वीडियो पॉज करके। तो आइए देखते हैं इसका करेक्ट आंसर। तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि व्हाट्सअप। व्हाट्सअप से तो आप भली भांति परिचित होंगे, जो आप डेली इस पर जो दो चार घंटा इन्वेस्ट कर ही रहे हैं। तो व्हाट्सअप ही क्या किया है, ये सपोर्ट कर रहा है किसको, तो जो जितने भी स्मॉल बिजनेस है उसके लिए एस एम बी साथी उत्सव एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो चलिए डिस्कस करते हैं इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। तो देखिए, WhatsApp India announce an initiative named SMB Saathi Utsav that aim to support small business by helping them adopt digital medium such as a WhatsApp business app. यानी कि जो व्हाट्सअप इंडिया है उन्होंने अनाउंस किया है कि एक इनिशिएटिव जिसका नाम क्या है एस एम बी साथी उत्सव, जो क्या करेगी, जिसका एम है स्मॉल बिजनेस को सपोर्ट करना और उनको हेल्प करना और एडॉप्ट कराना डिजिटल मीडियम जैसे कि व्हाट्सअप बिजनेस ऐप है। देखिए दो मतलब व्हाट्सअप दो तरह का एप्लीकेशन लॉन्च किया है, एक तो व्हाट्सअप मैसेजिंग है और दूसरा है व्हाट्सअप बिजनेस ऐप। बहुत लोग होते हैं जो अपने फ़ोन में दोनों यूज करते हैं, जैसे जिन अपने पर्सनल यूज के लिए एक रखते हैं व्हाट्सअप बिजनेस, या फिर या फिर दो दो अकाउंट अपना जिस जिसको जैसे ज़रूरत होता है वैसे बना के रखते हैं। कमेंट कीजिएगा कि किसके किसके अकाउंट में दोनों व्हाट्सअप है, ठीक है, व्हाट्सअप और व्हाट्सअप बिजनेस ऐप। तो देखिए व्हाट्सअप बिजनेस ऐप के थ्रू वो क्या कराना चाहता है कि डिजिटल मीडियम प्रोवाइड करना चाहता है जितने भी स्मॉल बिजनेस है। SMB Saathi Utsav commence with a pilot in Jaipur where over 500 small business are being trained on running their business online. देखिए जो एस एम बी साथी उत्सव है वो क्या कर रहा है, एक पायलट प्रोजेक्ट चला रहा है जयपुर में, जिसमें कितना है 500 स्मॉल बिजनेस क्या कर रहे हैं, ट्रेंड हो रहे हैं अपना बिजनेस ऑनलाइन चलाने के लिए। और ये जो इनिशिएटिव है वो लॉन्च किया गया था कोलेबोरेशन विथ जोशटॉक। जोशटॉक भी एक एप्लीकेशन है, या इसका चैनल भी आप यूट्यूब पर देख सकते हैं, जिसपे अच्छे अच्छे वीडियो आते हैं, इंटरव्यूज आते हैं, ठीक है। तो ये दोनों के कोलेबोरेशन से ये लॉन्च किया गया है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन का बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the world first accreditation body to have its office space in the metaverse. यानी कौन सा ऐसा मान्यता प्राप्त बॉडी है जिसका ऑफिस कहाँ पे है, ऑफिस स्पेस है मेटावर्स में। ऑप्शन आपके सामने है, अगर इसके हम करेक्ट आंसर का बात करें तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बी, यानी कि All India Council for Technical Education, ठीक है, टेक्निकल एजुकेशन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, टेक्निकल एजुकेशन होना चाहिए, ठीक है। आइए इसको थोड़ा सा देखते हैं डिटेल में। तो देखिए, All India Council for Technical Education has become the first accreditation body in the world to have its office space in the metaverse. यानी कि ये पहला ऐसा मान्यता प्राप्त बॉडी है जो क्या कर रहा है, उस अपना ऑफिस स्पेस मेटावर्स में बना रहा है। Michigan based information data system unveiled the outlook of the AICTE in the metaverse. ये क्या कर रहा है, जो Michigan based information data system है वो ये आउटलुक को अनवेल्ड कर रहा है, ठीक है। It is a simulated digital environment that use augmented reality और वर्चुअल रियलिटी। ये क्या कर रहा है, स्टिमुलेट कर रहा है ऑगमेंटेड रियलिटी एआर और वर्चुअल रियलिटी वीआर को। IDS launch Bharat blockchain network, ये एक मतलब लॉन्च किया है Bharat blockchain network and polyversatile educational metaverse in the presence of education minister Dharmendra Pradhan. किसके प्रेजेंस में ये किया है, तो धर्मेंद्र प्रधान जो कि यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर हैं इंडिया के। आई होप इतना चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है which Indian personality has been named the season ambassador of British Council India UK together 2022 a season of culture. पूछा जा रहा है कि भारत के किस पर्सनालिटी का नाम दिया गया है सीजन एम्बेसडर जो British Council India UK together 2020 है उसके लिए। ये क्या है, एक सीजन ऑफ कल्चर है। तो अगर करेक्ट आंसर का बात करें तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए आर रहमान। किसका नाम दिया गया है, तो ए आर रहमान का। ए आर रहमान का आप नाम सुने होंगे, ये म्यूजिक डायरेक्टर हैं। आइए इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। ए आर रहमान जी जो कि म्यूजिक डायरेक्टर हैं, उनका नाम दिया गया है season ambassador of British Council India UK together 2022 a season of culture के लिए, ठीक है। और ये जो इनिशिएटिव इनिशिएटिव है ये लॉन्च किस लिए किया, किया जा रहा है, to celebrate India seventy seventy fifth anniversary and bilateral relation between the two nation. यानी कि भारत अपना पचहत्तरवा एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहा है और ये इसका जो बायलैटरल रिलेशन है जो दो नेशन के बीच में, इस इसी के इनिशिएटिव के लिए ये लॉन्च किया गया है। Under the program over 1400 artist from India UK will showcase collaboration in dance, music, theatre, poetry, literature, visual arts and creative technology. इस प्रोग्राम में 1400 से ज़्यादा आर्टिस्ट इसमें पार्टिसिपेट करेंगे जो इंडिया और यूके से आके अपना मतलब शो दिखाएंगे, ठीक है, जिसमें dance, music, theatre, poetry, literature, visual arts and creative technology ये सब इसमें इंक्लूड है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which union ministry launch the green open access rule 2022, यानी किस मिनिस्ट्री द्वारा ग्रीन ओपन एक्सेस रूल 2022 लॉन्च किया गया है। तो ऑप्शन आपके सामने है, अगर इसका करेक्ट आंसर का बात करें तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिनिस्ट्री ऑफ पावर। किसने लॉन्च किया तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर द्वारा ये लॉन्च किया गया है। देखिए the the union minister of power has notice the green open access rule 2022 to accelerate India's renewable energy programme, यानी कि जो भारत का रिन्यूएबल एनर्जी प्रोग्राम है इसको बढ़ावा देने के लिए ये क्या किया गया है, एक नोटिस दिया गया है ग्रीन ओपन एक्सेस रूल 2022, किसके द्वारा, तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर के द्वारा। अंडर द न्यू रूल, इस रूल के अंदर में consumer can demand green power from power distribution company, जो क्या कर सकते हैं, ग्रीन पावर डिमांड कर सकती है जो भी पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है, ठीक है। The green open access is allowed to all consumers and the limit of open access transaction has been reduced from 1 megawatt to 100 kilowatt for green energy. और इसको पहले मतलब ये सब कंज्यूमर के लिए अलाउड है, लेकिन इसका लिमिट कर दिया गया। लिमिट कितना किया गया तो एक मेगावाट से घटा के 100 किलोवाट कर दिया गया, ठीक है, 100 kilowatt for green energy, green green energy के लिए इतना किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which city is the host of the summit of the America 2022। जो अमेरिका का 2022वां सम्मेलन हो रहा है उसको कौन सी सिटी होस्ट करेगी वो पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन आपके सामने है, अगर देखें इसके करेक्ट आंसर तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, लॉस एंजलिस। कौन कर रही है तो लॉस एंजलिस अमेरिका 2022 सम्मेलन को होस्ट कर रही है। देखिए जो यूएस प्रेसिडेंट है, फिलहाल यूएस के प्रेसिडेंट कौन है तो जो बाइडेन है। And dozens of other world leader gathered at Los Angeles for the ninth summit of America. America का ये नौवां सम्मेलन है जिसमें यूएस के प्रेसिडेंट बाइडेन और, और भी मतलब दर्जनों दूसरे देश के लीडर्स इसमें एक साथ जुटेंगे और इसमें शामिल होंगे, ठीक है। The summit of of the America is organised about every three years and bring together representatives from a country in the western region to tackle issue such as immigration, trade and poverty. ये सारे जो इशूज हैं जैसे कि इमिग्रेशन हो गया, ट्रेड हो गया या फिर पॉवर्टी हो गया, इस इसी के बारे में बात करने के लिए हर तीन साल पे ये क्या होता है, समिट कराया जाता है, जिसमें वेस्टर्न रीजन के सारे कंट्री क्या करते हैं, इस पर पार्टिसिपेट करते हैं। और जो फॉर्मर प्रेसिडेंट बिल क्लिंटन थे वो पहला समिट कराए थे 1994 में, जो मियामी में हुआ था। कहाँ पे हुआ था तो मियामी में। तो यहाँ से याद रखने वाली पॉइंट ये है कि सबसे पहला जो ये अमेरिका का समिट कब हुआ था तो 1994 में हुआ था, और किसने कराया था तो बिल क्लिंटन जो फॉर्मर प्रेसिडेंट थे यूएस के वो कराए थे, ठीक है। और कहाँ हुआ था तो मियामी में। तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा। तो आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ। आई होप सेशन पसंद आया होगा, और सेशन पसंद आया होगा तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा, और अभी तक चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। जय हिंद।